हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे OPPO Reno 7 के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके how to hide application के बारे में। ओके, सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। एप्लीकेशन को हाइड कैसे करें, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करना है। उसके बाद हम क्लिक करेंगे प्राइवेसी पे। प्राइवेसी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए हाइड ऐप्स का ऑप्शन मिलता है प्राइवेसी प्रोटेक्शन में, हमें इस पर क्लिक करना है और हमें यहाँ पे अपना पासवर्ड को क्रिएट कर देना है। ठीक है, जो भी पासवर्ड हम लोग यहाँ पे डालते कृपया उसको नोट कर लेना है, क्योंकि अगर आप लोग पासवर्ड भूलते तो आगे चल के आप लोगों को दिक्कत आ सकती है। ठीक है, और जो भी सिक्योरिटी के लिए रिकवरी के लिए डालते हैं ध्यानपूर्वक ही डालें। एंड जितनी हमारे फ़ोन में एप्लीकेशंस है यहाँ पे शो करती है। ओके, अब हमें जिस भी ऐप को हाइड करना है हाइड यहाँ पे कर सकते हैं सिंपली टिक करके। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे जो है इस ऐप को हाइड करते हैं अमेज़न को, सिंपली हम उस पर क्लिक करेंगे। रिसेंट टास्क के नोटिफिकेशन ब्लॉक करना है, वो हमने कर दिया। अब यहाँ से हम देख सकते हैं अमेज़न, यहाँ पे हम सर्च करते हैं, देखिए यहाँ पे हमें वो शो नहीं करा, नो रिजल्ट आ रहा है। अब हमें फिर से प्राइवेसी पे क्लिक करना है, हाइड ऐप्स पे क्लिक करेंगे, अपना पासवर्ड यहाँ पे डाल देते हैं, अनटिक करेंगे इसको यहाँ से। ओके, यहाँ पे अमेज़ोन था, देखिए अब यहाँ पे हमें अमेज़ोन शो कर रहा है। ठीक है, एंड चाहे तो हम यहाँ पे पासवर्ड वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। मैं आप लोग को फिर से यहाँ पे बताना चाहूँगा, थ्री डॉट टू डॉट पे क्लिक करेंगे, सेटिंग्स पे क्लिक करके हम यहाँ पे पासवर्ड वगैरह भी जो है यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। सो आई होप आप लोग को पता चल गया होगा किस टाइप से आप लोग हाइड वगैरह करेंगे एप्लीकेशंस को। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.